हेलो जी नमस्ते सस्याकार असलामलेकूम आपका स्वागत है मेरे चैनल रिपल जू चैरो हिंदी उर्थु पे और आज मैं रीडिंग करूँगी पिक कार्ड आप देख सकते हो और एड़ी टाइटल में ही लिखा वाय टॉपिक कि आपके जो फ्यूचर स्पाउस होंगे जिन सासाइटर विखा से इसाथा नहीं होई है और आप की जो लोग मेरेड हैं वो भी देख सकते हैं इससे आपको मजीद पता चलेगा कि आपके वाकी आपके जैड। जो मैं बता रही हूँ या उनके साथ उनकी personality match करती है carrier या जो चीज भी है आप देख सकते हैं लेकिन ज्यादा तर यह उन लोगों के लिए हैं जिनकी शादी नहीं हुई है आपके जो future spouse हैं उनकी personality कैसी होगी उनका carrier मैं आज discuss करूँगी आपको बताऊंगी profession उनका carrier क्या होगा दिखने में कैसे होगी appearance कैसी होगी उनके initials क्या होगे उनके नाम के letters क्या होगे और आप उनको यह भी बताऊंगी आपको क्या आप उनको मिल नहीं कैसी उनका profession, उनकी personality, initials और उनकी overall personality कैसी होगी आपके साथ या overall उनकी personality कैसी होगी तो आपको पता चल जाएगा आपके साथ connection नहीं बताऊंगी क्योंकि I will do another reading कि आपकी शादी किसी होगी I do that ये especially आपकी future spouse के बारे में है ठीक है? कि उनकी personality क्या होगी उनका profession क्या होगा, field क्या होगी उनकी आप उनको मिलोगे कैसे और उनके initials क्या होगे और मजीद उनके बारे में ऐसी चीज़ें जो आपको जानने की जरूरत है उनके बारे में ठीक है? All detailed about your future spouse ठीक है? उनकी personality, appearance, everything Detail about your future spouse So, ये एक general reading है आपके साथ resonate करे Most welcome on this channel Please hit the like and subscribe this channel और hit the notification bell तक जब भी इस चैनल पर reading upload हो आप उसी वक देखिए मिस ना कर सकें किसी भी reading को तो आपके साथ resonate कर सकती है It's okay, it's a general reading आपके कोई personal reading की life है नहीं है ठीक है? specifically तो definitely it's not important here लेकिन अगर आपके साथ resonate करे Most welcome on this channel and please like, share and subscribe with your friends and family आपके सामने three piles पड़ी है and I will do the live shuffling and live cards So, आप चूज कर लो intuitively कि आपको क्या चूज़ अट्राक्ट कर रही है Again, ये gender free reading है आप कोई भी हो और किसमें भी interested हो सब लोग इसको देख सकते है Option number one is ring Option number two is a pink flower and option number three is this jewelry this necklace So, चूज कर लो आपको क्या चाहिए आप क्या चूज कर रहे हो पिक कर रहे हो और मैं मिलूँगी आप से आपकी reading पर तो स्टार्ट करते हैं आज की reading Hello, pile number one जिन्नोंने ring चूज किये है Let's see कि जो आपके future spouse है लड़की ये लड़का आपके साथ उनका connection उनकी main theme आपकी future relationship की क्या होगी We have the divine masculine Wow So, definitely आप मैं से काफी सारी लड़कियों ने जिसने ये ring चूज किये आप लड़किया ही हो ज्यादा तर female ने चूज किया है लेकिन अगर आप लड़के भी हो इस video को देख रहे हो Sun Moon या Rising और Scorpio हो सकते हैं Taurus हो सकते हैं Capricorn नजर आ रहे हैं Libra नजर आ रहे हैं Virgo Gemini तो ये वहले sign मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं और Cancer So, मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं आपके partner जो future spouse होंगे Especially अगर मैं पहले सबसे पहले male की बात करूँगी वो बहुत fit होंगे Athletic body होगी उनकी Gym जाना उनको पसांद होगा Fit body होगी Mascular उनकी body होगी Face पे बिलकुल नजर आएंगी उनकी body पे आपको totally Tune body होगी Fit body होगी कुछ लोगों के लिए six packs भी हो सकते है मतलब उनने अपनी body को बहुत fit रखावा होगा Packs उनके नजर आएंगे आपको और एक important चीज़ यहां पर मुझे नजर आ रही है कि आपकी जो partner होगी Pet lover होगे ठीक है हो सकते है उनका pet हो कुई भी pet हो सकते है बहुत ही specific है कि आप मैंसे काफी सारे लोग इस इनसान को अल्रेड़ी शायद जानते है ठीक है या आप अल्रेड़ी इनको मिल चुके है इनके बार brown या dark brown हो सकते हैं या black हो सकते हैं इनकी सब से चीज़ फेस पर prominent इनका nose और इनके eyebrows होगे लड़की भी होगी तो nose या eyebrows prominent होगे लंबी आखें होगी, big eyes चोटी आखें बिलकुल नहीं होगी, big eyes होगे lips बहुत prominent होगे you know that what this called I don't know what is this called आप लोग उसर मुझे कमेंट में बताना वो जो man's man's की जो chin होती है specially specially, लड़की भी हो सकती है मजब चीन पर मुझे खड़ा सा पड़ा होता है वो वला इस तरह की मुझे नजर आ रहा है specially, उनकी prominent वो होगे यह चीन वाली जो side होगी जो जुनकी चीन है वहां पर खड़ा सा पड़ा होगे एक होती है ना face मैं कैसे बता हूँ आपको, I don't know what is this but yes, एक खड़ा सा पड़ा होता है एक इस तरह से थोड़ा सा उठावा होता है चीन उठी भी होती है थोड़ी सी इस तरह की body होगी लेकिन बहुत athletic होगे लड़की भी होगी तो जिम जाना उसको पसंद होगा फिट body होगी अब मजीद यहां से देखूँगी के personality कैसी हो सकती है उनकी type जो आपको मजीद आपके future spouse की personality के बारे में बताएंगे जो हमें जानने की जरूरत है obviously we will see अब यहां से देखेंगे हम we have you are sweet temptation बहुत ही important चीज यहां पर यह है कि आप उनके लिए बहुत attractive होगे और वो आपकी तरफ बहुत attractive होगे तो आपको लगेगा कि इस इंसान इस लड़की को में जब देखता हूँ तो बस पागल हो जाता हूँ और यह वो ऐसे फील करेंगे आपके बारे में या आप उनके बारे में आप उनको लाइवरेरी में या मिलोगे या education के थ्रू online सो काफे सारे लोग आप इनको online मिलोगे वी आलसो हैव लांग दिस्टन्स ओके तो डेफिनिटी कुछ लोग के लिए long distance connection होगा, आप इनको शद्व उनिवस्टी, college या online classes के थ्रू मिलोगे, या किसी course के थ्रू भी मिल सकते हो, ठीक है, we have big body, so yeah, अगर लड़का भी है, तो उसकी body काफी big होगी, athletic होगी, we have a snapchat, so काफी online वाली यहाँ पे options आ रही है, we have acne face, so एक चीज़ prominent होगी, कुछ लोगों के लिए definitely specific होगा यह, कि उनके face पे acne होगी, we have a five to six months, आपसे age में बड़े होगे, या आप इनको मिलने वाले हो within five to six months, या भी आपको five to six months हुए है, इनको मिले हुए, या आपकी शादी हुए है, अगर आप merit देख रहे हो तो, strong face features, yes, काफी strong face features होगे, prominent जो आपको नजर आएंगे, काफी सारे लोग, आप इनको family के थ्रू मिलोगे, या आपकी family एक दूसरे को introduce करवाएगी, या आप दूसरे को जानते होगे, या आप definitely, it's mean that you're going to create a family with this person, dark skin होगी उनकी लड़की या लड़का, we have I miss you, तो काफी सारे लोग शायद आप इनको जानते हो और वो आपको miss कर रहे है, या शायद वैसे भी अगर आप नहीं जानते हो, so they're missing their future spouse, like वो आपको miss कर रहे हैं, वो चाते हैं कि अब उनकी शादी हो जानी चाहिए, और उनको उनकी life में partner आ जाना चाहिए, dimple होगे definitely, dimple face पे होंगे, and we have the flirt, so लड़का या लड़की शादी से पहले flirt हो सकते हैं, या आप से भी flirt करेंगे, शायद, we have a singer, तो उनकी आवाज बहुत अच्छी होगी, या बहुत dominant होंगे इस चीज में, लेकिन अब हम देखेंगे कि उनका carrier का उनसी field से हो सकता है, let's see, लड़की या लड़का, उनकी carrier वाली field क्या होगी, okay, so we have the barber, ठीक है, definitely hair dresser होंगे, hair cutter, hair dresser, या किसी तरह के भी hair से related होगा, barber हो सकते हैं, लड़की भी होगी, तो हो सकता है, makeup artist है, या ये इंसान makeup artist है, ठीक है, इस तरह, let's see, मजीद, we have a policeman, okay, yeah, official job हो सकती है, उनकी, like, very fit body, काफी सारे लोगों के लिए, अगर या आपके दूसरे या पहले शोहर हैं, तो काफी सारे लोगों के लिए मुझे लग रहा है कि अगर age में पड़े होंगे, तो definitely, I know, लड़कियां कहेंगी, गंजा नहीं चाहिए हमें, तो कुछ लोगों के लिए, बाल, black हो सकते हैं, brown, blonde, bald, आई भी की वे होंगे इस लड़के ने कुछ लोगों के लिए, गंजा हो सकता है, ठीक है, bald, क्योंकि या पे नजर आ रहा है, तो उनके हो सकता है, कि इस इनसान के बार, आपके future spouse के, अगर age में बड़े होंगे, तो बाल नहीं होंगे, उनके थोड़े बहुत, जैसे इदर-उदर से होंगे, लेकिन सामने से नहीं होंगे, we have the porter, so definitely कुछ create करते होंगे, pottery के साथ, या वैसे ही, किसी तरह के art से related होगा, we have maid, अब यह मैं यह नहीं कह रही हूँ के maid होंगे, मतलब इस तरह का हो सकता है, कि वो, हो सकता है कि किसी तरह की service में, authority में इस तरह के maid को देखते हों, conductor हो सकते हैं, ठीक है, काफि सारे लोगों के लिए, I'm not saying that, कि आपके partner maid होंगे, so maid का मतलब यह है, कि हो सकता है, कि उनसे नीचे वाले grade के जो लोगों है, जो उनके under काम करते हैं, तो उनके मतलब वो हो सकते हैं, high authority होते हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पर नजर आ रहा है, uniform की, जो आप ऐस तरह की हो सकती है, कि उनमें uniform हो, ठीक है, uniform बेहनते होंगे, definitely कुछ लोगों के लिए, glasses लगी वी होंगी, अगर age में, 40 to 50 अगर मैं बोलूँ, या 60 से अबव भी जा सकते हैं, तो glasses लगे वे होंगे, ठीक है, मूचें भी हो सकती हैं, ठीक है, तो डिफरेंट लोगों के लिए, डिफरेंट है, obviously, let's see, मजीद हमें यहां पर क्या प्रोफेशन नजर आता है, we have artist, या, definitely artist हो सकते हैं, किसी तरह का भी artist हो सकते हैं, creative बहुत होंगे, आपके future spouse, या लड़की अगर होंगी, तो बहुत ही creative होगी, यहां बें बच्चे नजर आ रहे हैं, तो हो सकता है, teacher हो सकता है, या एक art teacher होती है, आप हो सकते हो, या वो होंगे, ठीक है, creative field से भी हो सकते हैं, लड़की होगी, तो creative field से ही होगी, कुछ ना कुछ, makeup artist, या, उसके अंडर, बहुत सारे लोग काम कर रहे होंगे, इस तरह मतलब, जैसे duty लगी होगी, देखना, कि हर कोई अपना काम सही कर रहा है, या नहीं, इस तरह की job हो सकती है, management का, ठीक है, management के उसमे, let's see, मजीद, क्या field है यहां पे, we also have the cashier, important store, या वो होते है हमाँ पे, so, porter हो सकते हैं, ठीक है, मतलब, luggage, carry करना, और इस तरह से, fireman हो सकता है, we also have the baker, food से related कुई चीज़, जो आप हो सकती है, या आप हो सकते है, या वो cook हो सकते है, coach हो सकते है, या किसी तरह की, coaching में हो सकते है, आप हो सकते हैं कि उनके इनिशल्स क्या होंगे, this is their profession and field, so, अब उनके इनिशल्स देखते हैं, कि उनके इनिशल्स क्या होंगे, let's see, कि मजवीद आपको, मैं क्या बता सकती हैं, आपके future spells के बारे में, let's see, okay, so, we have M, N, we have X, we also have B, we have F, D, आपको इन से नाम भी बना ले न, अगर नाम बनते होंगे तो, R, L, we have 38, so, काफी सरा लोगों के लिए, बहुत ही prominent 38 years में, आपकी शादी होगी, या उनकी age 38 होगी, या आप दोनों के दर्मियान में, age gap 3 या 8 years का हो सकता है, 7 years का भी हो सकता है, life path number 3, 8 या 7 हो सकता है, या आप इन dates को मिलोगे, इन months में मिलोगे इन से, E, U, उनकी date of birth भी हो सकती है, इन months में, या उनकी date of birth यह हो सकती है, U, E, double E, triple E है याँआँपे, oh my god, 4E, we have a P, and we also have D, so काफी सारा लोगों के लिए BF है, याँपे boyfriend, या आपका boyfriend है, current boyfriend है, या आप इनके साथ boyfriend रहे चुकी हो पहले, या आप दोनों पहले date करोगे, फिर शादी होगी आपकी, और मैं ज़िए याँपे क्या ना अदर आ रहा है, okay, me, याँपे मी बनता है, तो मी, मी का मतलब यह है कि काफी self-focus होंगे, अपनी खुशी अपने उपर ज्यादा फोकस करना, उनका उनकी डाफिनेटी, मी वाली चीज होगी उनके अंदर कि मैंने कुछ करना है, DP, तो डाफिनेटी आप हो सकता है, इनको नेट पे जैसे मिलोगे, दूसरी की DP को लाइक करना, या पिक्चर्स, ओनलाइन फ्रेटिंग चल सकती है, तो यह वाले यहाँ पर लेटर्स भी है, और आपको इनसे अब नाम करियेट कर सकते हो, बना सकते हो, ठीक है, दिस इस येर, अब मैं देखना चाहूँगी कि, उनकी परसनालिटी क्या होगी, ठीक है, स्पिर्शुली और वैसे ही, उनकी परसनालिटी या, मजीद आपको उनके जानने की बारे में, मजीद हम देख लेते हैं, वी हैफ पीकॉक स्पिरिट, लेट इट शाइन, इज हो सकती हैं उनकी या आपकी, 4 प्लस 6 बहुत इंपॉर्टन नंबर होगा, या दोने के दर्मियान में एज गाप हो सकते हैं, कुछ भी नंबर बहुत इंपॉर्टन हैं, इंपे नंबर पे अटेंशन दीजेगा, पीकॉक स्पिरिट, या, तो काफी दिखने में खुबसूरत होंगे, या या अगर लड़की है, तो बहुत ही खुबसूरत होगी दिखने में, और मुझे या पर हाइट भी ऐसे नज़र आ रही है, कि लंबी होगी, आप से एज में, सॉरी, हाइट में बड़े होंगे, आप से हाइट में बड़े होंगे, या बहुत ही टाल होंगे, ठीक है, तो काफी सारे लोगों के लिए, उनकी 6 feet तक हो सकती है, हाइट, ओके, और मुझे याँ पर ये भी नज़र आ रहा है, कि आप शायद 5 foot, या 4 point something, कुछ हो, आपकी हाइट बहुत चोटी होगी, तो आपसे लंबे होंगे, या अगर आप चोटे हो तो वो लंबी होगी, आपसे अगर आपकी future spouse होगी, तो दिखने में बहुत कुपसूरत, कि मुझे लग रहा है यहाँ पे, काफी सारे लोगों के लिए नजर आ रहा है, कि लड़की होगी, तो lenses बहुत लगाया करेगी, different color के lenses, जैसे आँखों में, यह हो सकता है, उनकी आँखों का color बहुत खुपसूरत हो, different color का हो, जैसे आपने पहले कभी ना नोट किया हो, लड़की के में बात करेऊ, especially female की, educated भी होगी, study बहुत complete होगी, we also have number 55, snake spirit, time to heal, या मुझे लग रहा है कि आप दोनों के, बहुत sweet temperature होगी, दिखने में बहुत जयदा खुपसूरत, मतलब, temperature होगी, मतलब, जब आप एक दूसरे की तरफ अट्राक्ट होगे, तो आप दोनों के लिए मुश्किल हो जाएगा, एक दूसरे को सोचना, एक दूसरे से दूर रहना, बहुत ही अट्राक्टिव होगी आप एक दूसरे की तरफ, तो 55 हो सकती है, 5 plus 5, 5, 10 and 10, तो यहाँ पर 10, 10 है, दो 10, 10 आ रहे हैं, तो हो सकते हैं, आप 10, 10 बहुत ज्यादा देख रहे हो, उनका अनिमल स्पिरिट, पीकॉक या स्नेक अनिमल भी हो सकता है, स्पिरिट, मतलब, इसका मतलब यह है, कि उनकी एनरजी हमेशा चेंज होती रहती है, ठीक है, वो हमेशा या केरियर चेंज करते रहते हैं, या उनका लाइफस्टाल चेंज होता रहता है, या उनकी बॉड़ी में चेंज आता रहता है, सो हमेशा वो हीलिंग प्रॉसिस ही गुजरते हैं, और या आलस वा पीकॉक स्पिरिट, So, अम है डाइफनेटी, लास्ट प्रॉस्टाल पर चेंगे आप उनका मिलोगे कैसे, How you will meet your future spouse? How you will meet your future spouse? Then I'm done your reading for group number 1, Bus Stop, So, काप्छी सारे लोगाप उनका बॉस्टाप पर देखोगे, हैंगे, We also have a gas station, We have a restaurant, ठीक है? Restaurant, And, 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 Let's see, okay zoo so zoo में उनको आप मिल सकते हो पहार किसी तरह के भी amusement park में या zoo में outing वाल जगह पे यहां पर पबलिक बहुत होती है वहां पे आप उनको मिल सकते हो let's see मजीद कहां पर आप उनको मिल सकते हो we have a bookstore yeah definitely आपको या तो बुक्स आपको reading कभॉश आपको या उनको होगा या magazine, या book store पे होते होंगे वो किसी तरह पे भी, cashier या कहीं पे भी इनी stop पे cashier हो सकते हैं कहीं पे भी one more, okay and we have a church, so काफी सारे लोग इनको church में या आपका जो भी, जैसे मंदीर है, मस्जिद है, जहां पे भी आपका जो भी religion है, उसके लिहाज से आप उनको गुदवारे में, ठीक है, अगर आप सीखें तो तो definitely आपका जो अपना religion place है, जहां पे आप इबादत करते हैं, जहां पे आप definitely prayers करते हैं, तो आप उनको मिलोगे वहाँ पे, सब के लिए different होगा आपका जो भी religion है, उस बेस पे, ठीक है so that is your reading, आपने मुझे comment में जुरूर बताना है, reading ऐसी लगी, like, share and subscribe, and I will see you in the next video, bye hello group number 2, जिन लोगों ने pink flower choose किया है, let's see के आपकी future spouse और आपके तरमियान में, जो overall theme होगी, वो relationship की क्या होगी, और कैसी होगी we have a reparenting yourself okay, आप में से काफे चारे लोग already शायद divorced हैं, आप बच्चों की single मा हो, या parent हो आप, या अगर आप single हो, आपकी शादी नहीं होई है तो आपका definitely मदर के साथ कोई issue रहा है या आपने मदर अपनी को खोया है, या इस इनसान की, जिनके साथ आपकी शादे या जो जहाँ पर कहीं पर पलते हैं, जैसे इस तरह से किसी किस तरह के Shatterhouse में, ठीक है, Shatterhouse में उनको कहीं शेल्टर मिला था और वहाँ पर उनने अपनी लाइफ को स्टार्ट किया था सो इस तरह कि उनके इनर्जी हो सकती है ठीक है, especially, तो यहां पर यह है कि मुझे लगते है कि अगर आप सिंगल हो तो डेफिनिटी आप डेफिनिटी अपनी फैमिली को रियेट करोगे आप डेफिनिटी पैरंट्स बनोगे लेकिन आप दोनों को खुद जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो आप दोनों ही बहुत स्किर्चुल होगे और आप दोनों ही शायद अपनी लाइफ में बहुत सारी चीजों से होकर आये होगे शायद आप दोनों की पैरंट्स नहीं होगे कुछ सिमिलेरटी जरूर होगी आपकी फैमिली लाइफ में या आपकी फैमिली टॉक्सिक होगी या आप दूश्क डॉनों की फैमिली में कुछ ने कुछ ऐसा सिमिलर जरूर हुआ होगा। आप दूश्की के साथ लौज दुनु में आओगे तो आप दूसरे के साथ लाइफ मुचाहसetos उक bunch तुचपन date doesee financial है जॉऑ चेंज करोगे, completely, आप दोनों एक दूसरे के लिए complete होना चाहोगे, चेंज करना चाहोगे, तो आप दोनों के दर्मियान में रिष्टा भी parenting type हो सकता है, जैसे mother और बच्चे का होता है, या father और बच्चे का होता है, तो आपके जो partner होगे, वो बहुत प्रोटक्टिव होगे, आपके future spouse, वो बहुत प्रोटक्टिव होगे, आपके parenting type वाला आपका connection होगे एक दूसरे के साथ, क्यूंकि आप दूसरे के लिए बहुत प्रोटक्टिव होगे, दोनों ही, ठीक है, जैसे एक बच्चे आपनी मा के साथ होता है, और मा बच्चे के साथ होता है, या बाप ब बच्चे के साथ होता है, और बाप बच्चे के साथ होता है, तो वो वला connection होगा आपका, क्यूंकि आप दूनों ने ही इस चीज को miss किया, या especially आपके partner ने, अगर आपने नहीं, लेकिन मुझे लग रहा है आप दूनों की similarity थी, कुछ ना कुछ कमी जरूर थी बच्पन में जो आप इस relationship में पूरा करोगे, गुसरे को वो चीज दोगे, ठीक है, now let's see, मजीद मैं देखना चाहूँगी मेरे handmade messages से, क्या आपके partner की, future spouse की क्या qualities होगी, personality, जो आपको मजीद इनके बारे में confirmation देगी, let's see, we will see, तो first card है arts, so arts आप दोनों को बहुत पसंद होगा, या वो दिखने में लंबे, या लड़की भी होगी, तो warm heart, दिल बहुत ही ज्यादा warm होगा, आप दोनों एक दूसरे समयने का, बहुत warm hearted energy होगी, my parent वाला love feel होगा आपको एक दूसरे के साथ, so we have lovely smile, wow, very attractive smile, long distance होगा, काफी सारे लोगों के लिए, मतलब, आप से दूर होगे, we have you you are a sweet temptation, बिल्कुल, आप दोनों एक दूसरे की तरह बहुत addictive and obsessed होगे, we have a short, tall and short, तो different, आप यहाँ पर भी देख सरते हो, एक इंसान लंबा है और दूसरा इंसान छोटा है, तो आप दोनों का age gap शाद इतना होगा, I am definitely seeing the couple like 6 feet and 5 feet, या उससे भी छोटा, तो आप दोनों के दमिया में definitely, बहुत distance होगा, huge distance, difference होगा age में, जो लोगों को नजर आएगा, tall and short, your neighbor, काफी सारे लोगों के लिए, ये शाद आपके neighbor रह चुके हैं पहले, या होगे, swimming, या आपके swimming का shock होगा उनका, या आप उनका swimming के through मिलोगे, we also have older, yes, older, आप में से काफी सारे लोग या आप से age में older होंगे, बड़े होंगे, या आप उनसे age में older होंगे, fire sign हो सकते हैं, आप या वो, we have a water sign, wow, look at this combination, fire and water, so this is like a couple of fire and water, hot, passionate, sexy, online, तो काफी सारे लोग इनको online मिलेंगे आप शाइद, and then we have wait, या आप इनसे काफी सारे लोग इनको wait कर रहे हो इनका, अभी आप इ पहले आपको definitely, क्योंकि मैंने कहा ना, कुछ issues हैं, family के, जो को discuss करेंगे, या solve करेंगे, उनको trust नहीं होगा शायद, तो थोड़ा सा वेट करवाएंगे आपको, stalker, okay, काफी सारे लोग या आपका stalker होगा, online आपको stalk करेगा, या आप दोनों या एक दूसरे को stalker होगे, now let's इनकी job क्या हो सकती है, professional क्या हो सकता है, ठीक है, तो दिखने में, जैसे मैंने कहा, हो सकता है, कि आप दोनों का definitely, सबसे major difference होगा, वो आपका height में होगा, ठीक है, उसके बाद आप दोनों की family life सेम होगी, ठीक है, आप दोनों के साथ, सेम कुछ हुआ होगा, बच्पन में, या हो सकते है, आपकी भी mother नहीं थी, उनकी भी नहीं थी, इस तरह कुछ दरूर family में हुआ होगा, मतलब toxic family या कुछ इस तरह का connection होगा, और उसके बाद, आप दोनों के hair color एक जैसे हो सकते हैं, या आप दोनों dye करोगे कठे, सो लड़की होगी, तो dye करती रहेगी hair, मतलब मुझे लग रहे है, red to dark red, और इस तरह मतलब dye hair है याँ पर, लड़की को jewelry पहनना बहुत पसंद होगा, या आपको इनकी तरफ से gift मिलेगा, जो आपको देंगे वो, ठीक है, और काफी सारे लोगों के लिए, आप जब इनको मिलोगे, तो definitely आप बहुत सारी butterflies देखोगे, क् butterfly is always the sign of transformation, और egg है यहाँ पर, तो it's like a rebirth, तो काफी सारे लोगों के लिए आप इनको आप इनको आप जानते हो, और इस वक्त आप वेट करें उनका, और यह आपकी life में दुबारा वापस आएंगे, ठीक है, मुझे नहीं लिखता आपने इनको date किया है, या आप इनको अभी आप इस लेवल पर पहुंचे हो, शादी के तक, लेकिन आप मिलोगे, आपका connection strong होने वाल है, transformation होने वाल की relationship में evolve होने वाल है, और लेकिन दूसरे लोगों के लिए, शाहद आप इनको अभी तक बिल्कुल भी नहीं मिले हो, लेकिन जब आप मिलोगे, आपका connection ऐसा होगा, लेट सी, मजीद में आप मताऊंगी, अगर लडगी है तो उसकी body, जो है, वो healthy होगी, I'm definitely saying chubby girl, okay, मैं बिल्कुल भी नहीं देख रही हूँ लडगी जो फीट होगी, आप हो सकते हो, रेकिन mostly में यहाँ पर देख रही हूँ चबी girl, या चबी face होगा, ठीक है, जैसे गाल भरे भरे वे, cheeks भरे भरे वे, eyes बड़ी, nose मतलब ना लंबा न चोटा, इस तरह का होगा, prominent, और शायद आप उनको जब मिलो या इस लडगी को red lipstick या pink lipstick लगाना बहुत पसंद होगा, now let's see, we have waitress, okay, so लडगी होगी तो waitress हो सकती है, या waiter हो सकते है, लडगा, yeah, look at this, काफी सा ज़र आ रही है मुझे, लेकिन, tan skin भी हो सकती है, white to tan skin, and dark skin, pale skin, but I'm not seeing black hair, I'm not seeing, okay, so यह उनकी professional field हो सकती है, waitress, let's see, मजीद waiter हो सकते है, waiter या waitress, let's see, पीर टीचर, okay, तो आपके teacher होगे, या वैसे teacher होगे, किसी भी फील में, या waiter, oh my god, waiter and waitress, so definitely, या हो सकते है, आप दोनों कठे, एक ही उसमें, रेस्टरोंट में काम करते होगे, या आपके एक ही फील्ड होगी, तो इस नहाँ आप मिलोगे उनसे, या आप दोनों, शादी के बाद कुछ बिसनेस स्टाट करोगे, एक जासा, या भी हो सकते है, let's see, मजीद क्या profession हो सकते है, आपके career क्या हो सकते है, आपके future spouse का, businessman, या business mind होगे, definitely look at this man body, suit and boot and personality, so definitely three-piece suit, businessman, business woman, photographer हो सकते है, आप या वो, इस तरह की profession हो सकते है, या as a hobby करते होगे, let's see, we have nurse, okay, कापी सारे लोगों के लिए nurse होगी, तरकी, या दौक्टर, डौक्टर नहीं, नर्स, आप नर्स होगे, या वो नर्स होगे, इस तरह की field, farmer हो सकते है, मतलब अपना business हो सकते है, या family का, या इस तरह, then we have a security guard, okay, look at this all, uniform, लड़का कितना tall है, मतलब the man is tall, yeah, तो young भी हो सकते है, clean shave, और businessman भी हो सकते है, मतलब mid 40, 50, 50 से उपर भी हो सकते ह क्योंकि यहां पर है, gray hair वाले भी, ठीक है, man, masculine, लेकिन definitely professional field होगी, जो भी है यह, काफी professional field से होगे, professional होगे, अपनी job में, जो भी इनकी field होगी, I'm definitely seeing in a uniform, and some type of three-piece suit, shirt, and pants, इस तरह की चीज़ों में, for masculine, male, okay, let's see, मजीद हम देख लेते हैं कि क्या होगे, we have a painter, so definitely, घर को paint क इस तरह की चीज़ों में हो सकते हैं, या वैसे painter हो सकते हैं, let's see, okay, and we have a reporter, okay, journalism में हो सकते हैं, reporter, online reporting हो सकती है, या वैसे, काफी सारे लोगों के लिए ये Asian भी हो सकते हैं, ठीक है, Asian हो सकते हैं, जैसे countries, China, Japan, या इस तरह की countries से, ठीक है, या आप खूद ऐसे दिखते होगे लड़की होगी तो ऐसी दिखती होगी, short eyes, मतलब छोटी सी eyes, छोटी आंखे, okay, now let's move towards initials, मजीद हम देखेंगे इनके initials, आपके future spouse के, लड़की या लड़का, yeah, let's see, okay, I have V, we have M, we also have L, P, we have, we have 23, so 23 age हो सकती है उनकी, या 26, we have a 236, बहुत important number है याँ पे, age gap हो सकता है आप दोनों के दर्म्यान में, या आप दोनों के दर्म्यान में, ये date of birth हो सकती है, इस dates पे, इन months में आप मिलोगे, या उनको मिले हो गे, age gap हो सकता है, life path number भी हो सकता है, we have E, T, E, we also have G, we have T, आप खुद नाम बना सकते हो याँ से, लेकिन जो चीज मुझे नजर आएगी, मैं definitely बोलूँगी, याँ पे L, X, I, T, and we have R, okay, एक चीज में याँ पे नजर आ रही है, कि great, G, R, E, T, so great हो है, teacher में याँ नजर आ रहा है, मुझे teacher, great, ठीक है, I am also seeing Excel, so I don't know, वो Excel size में कपड़े पहनते होंगे, या पहनती होंगी, इस तरह भी हो सकता है, right, so जहाँ पे आप रहते हो, उनकी right side पे होंगे, जहाँ पे भी आप जिस field में भी हो, शाइद right field पे, अगर business, आप इदनों कटे business करते हो, तो right side पे, या right city में आपके, जहाँ पे आप रहते हो, right side पे country होगा, या city होगा, या area होगा, वहाँ पे होंगे वो, उस side पे, ठीक है, yes, okay, अब मैं देखना चाहँगी के, उनका animal spirit क्या होगा, और उनकी personality या होगी, मजीर, spiritually वो कैसे होगे, और उनका animal spirit क्या होगा, किस तरह की personality होगी, okay, we have number 47, pig spirit, use your mind wisely, okay, ब बहुत ही smart, बहुत ही professional, बहुत ही smart, very smart person, अगर business में, definitely this person is a businessman, तो इनका दिमाग और teacher भी होगे, तो काफी educated होगे, professional degree होगी, बहुत दिमाग चलता होगा, बहुत smart होगे, बहुत active उनका mind होगा, या इस तरह की field में होगे, जिसमें बहुत creativity जरूरत है, या active mind की जरूरत है, 47 age हो सकती है, या 47 कुछ important हो सकता है, 7 plus 4 definitely 11 number, okay, so 11, it's definitely your divine counterpart, आपका soulmate हो सकते हैं, तो ये उनकी, हमेशा आपने mind को wisely use करेंगे, patient बहुत होगे, जल्दी किसी चीज़ की नहीं करेंगे, patient उनका, जो है वो, pig उनका spirit हो सकता है, या pig year में पैदा होएंगे, Chinese year में, pig में जाके देखिएगा, उनका आपको अगर year नजर आएगा Google पे, we have number 51, we have sandpiper spirit, be playful, या बहुत playful होगे, बहुत playful nature होगी, बहुत ज्यादा, दिखने में जैसे पीर अगे, जैसे मैंने कहा हो, मुझे यहां पे फीर नजर आ रहा है, because pig is like very short, और आप इसको देख सते हो, sandpiper spirit, it's tall, so आ nature में चीजें, बहुत ज्यादा पसंद होगी, बहुत ही playful nature होगी, यह नहीं किसी फ़रवक्त सडियल सी आदत है, उनकी nature होगे, पढ़ना, दिमाग इसने चूजगे, playful बहुत होगे, ठीक है, आपके साथ बहुत fun time spirit आपका गुजरेगा उनके साथ, now I wanna see that how you will meet this person, आप अप city यह country होगा, जहाँ पर bridge होगा, बहुत important होगा, I am definitely looking like, I don't know, bridge बहुत important होगा, या आप उनको bridge पर पहले first time मिलोगे, किसी इस तरह के जगह पे, we have a school, okay, so काफी सारे लोग जैसे teaching है, तो school वाली फिल में, आप दोनों teacher होगे, या स्कूल में उनको मिलोगे, या कहीं आप ज school में, ठीक है, let's see, we have the museum, so definitely बहार, museum, I am definitely seeing Japan here, and we have the clown, so definitely entertainment, या on the street, इसी जगह पे आप उनको मिलोगे, unexpected, this is like unexpected, like a joker, okay, किसी funny places पे, theater में, entertainment, उसमें, concert पे, या drama में, या theater पे, ऐसी जगह पे, जहां पे बहुत प्लेफुल चीज़े है, play वाली जगह होती है, जहां पे especially joker बने वे होते है, and I feel like it's like a mcdonald's or, वाली जैसे, वाहां पे बने वे होते हैं, बच्चों के लिए प्लेफुल जगे, ठी मिलें, जैसे बच्चों की games होती है, या बड़े भी खेलने जाते हैं, कहीं पे भी जैसे game वाली जगह होगी, या we have a theater, so next to the theater, we have a hospital, so या अगर नर्स हैं या doctor हैं, तो obviously in hospital, आप इनकी मुलाकात होगी, आप चेकिंग के लिए जाओगे, check-up के लिए, या आपका मिलना इंस accident से, या कोई, किसी के through, जैसे आप मिलने जाते हो, देखने जाते हो, तो वहाँ अलगात होगी, किसी से, let's see, Azid, let's see, what is their profession, sorry, how you will meet this person, कैसे मिलोगे उन से, okay, and then we have airport, okay, yeah, कापी सारे लोग इनको airport पे मिलोगे, या airport पे अगर ये शायद हो सकता है, काम करते हो, one more, one more, I think I should get one more, okay, swimming pool, और यहाँ पे अल्रेड़ी swimming आए, so something like a swimming pool, वहाँ पे कोच होंगे, या आप उनको मिलोगे, ठीक है, या आप swimming classes लेने जाओगे, या वहाँ वहाँ पे होंगे, कुछ इसरा हो सरफते है, ठीक है, या बहार के किसी restaurant में, या इसी जगों पे जहाँ प Hello group number 3, pile number 3, जिन्हों ने भी ये necklace choose किया है, jewelry set, let's see, कि आप दोनों के तरम्यान में relationship कैसा होगा, थीम किया होगी आपके relationship की, we have commitment, wow, so we have the swan spirit, वाकी बहुत commitment होगी आप दोनों के तरम्यान में, this looks like a soulmate, a twin flame connection, ज़रूरी नहीं है, आप मेंसे काफी सारे लोग अरड़ी इनको मिल चुके हो, लेकिन मुझे लग रहे है कि आप इनको पहले अपने dreams में देखोगे, या आपको अरड़ी पहले signs मिलना शुरू हो जाएंगे, कि आपका future spouse आ रहा है आपकी life में, और जो लोग married है, आप देखने हो और देखना चाहते हो, आप दोनों में बहुत सारी similarities होग आपको ऐसे लगेगा, कि आप दोनों opposite हो, लेकिन फिर भी आप दोनों बहुत same हो, आप दोनों की qualities होगी, वो same होगी, आप mirror करोगे एक दुसरे को चीजे, ठीक है, या जब आप एक दुसरे को मिलोगे, तब भी आपकी life में काफी जह हो रहा होगा, मतलब मुझे लग रहे खाए काफी सारे लोगे आप नहीं जानते है कौन है, अभी नहीं आपई इनको मिले हो, या आपका दिमाग बहुत मिलता होगा, आप लोग एक दुसरे के इस तरव बहुत attractive होगे, आप द Way I scholarship हrios हो, आप बहुत respect करोगे, एक दुसरे की मतलब यह इस तरह की शादी है कि शादी हो जाने के बाद भी आप दोनों की respect और love एक दूसरे के लिए खतम नहीं होगा ठीक है this is that like a marriage now let's see मजीद personality, we have texting so आप में से काफी सारे लोग आल्रेडी इनको texting कर रहे हो आप इनको जानते हो, best friend forever यह आपका best friend होगा यह शादी के बाद आपके एक दूसरे के लिए आप best friend बन जाओगे या आपके best friend इनको इनको इंटोड्यूस करवाएंगे आपसे we have a rich person so अमीर होँगे, wealthy person होँगे ठीक है we have a arts, so arts से related हो सकता है आप या वो, आपकी profession हो सकता है या voice field से होगे BFF, wow, look at this wow, two different cards और दोनों से BFFI है तो आप दोने एक दूसरे के best friend forever होगे मैंने बोला न, आप दोने एक दूसरे के perfect match होगे best friend होगे, आप उनको sport करोगे, वो आपको sport करेंगे हर चीज में, next lover या काफी सारे लोगों के लिए आपका next lover है आप इनको नहीं जानते हो, इनसे मिले नहीं हो या obviously जिनकी शादी हो चुकी है वो और रएडी जानते हैं इनको मिल चुकी है, we have a big eyes, so सबसे चीज आप इनकी पहरे नोटिस करोगे big eyes, उनकी आँखे gym, so काफी सारे लोग आप इनको जिम में देखोगे या जिम में मिलोगे, या इनको जिम करने का बहुत शॉक होगा player, okay, so आप से मिलने से पहले player होंगे या जब आप इनको फस्टाइम मिलोगे, आपका impression ये होगा कि this is player, love sex, wow so love बहुत strong होगा और sex भी we also have co-worker, so आप इसे काफी सारे लोग इनके साथ अरड़ी work कर रहे हो या आपने किसी तना का project किया है, you know them आपके co-worker होंगे, आप में interested होंगे, wow look at this, co-worker and co-worker, wow guys, you have synchronicities and signs, same चीज़ें आपकी reading में आ रही है और यहाँ पर भी आपको two swans नजर आ रही है, जो एक दुसरे को mirror करें तो आपकी बहुत सारी similarities होंगी चीज़ों में आप लोग का interest सेम होगा, आप लोग को बिलकुल सेम mirror soul होगे I'm like a seeing mirror soul mate, yeah twin flame क्योंकि आप दोने दुसरे का mirror होगे, ठीक है हर चीज आप दोनों की, आप दोनों को अरड़ी पता होगा कि आपके partner को क्या चाहिए, उनको पता होगा कि आपको क्या पसंद है, इस तरह की चीज़ है वाव we have a cat lover, आप या वो, वो cat lover होंगे we have a spying on you, तो काफि सारे लोग या अरड़ी आपको spy कर रहे है, शाद आपको पता नहीं है so online कर सकते हैं, या जहाँ आप work करते हो उनकी नजर वहाँ पे होगी, आपके neighbor में हो सकते हैं या किसी प्रोस में, या same colony, same city तो यह definitely आपको पीछा करेंगे अगर university college में भी होगे, तो आप पे नजर अखेंगे आपके का फिरसे से आप इनकी आखों में होगे, नजर में होगे now let's see, कि उनका profession क्या होगा उनकी professional field क्या होगी, किस तरह की drop उनकी हो सकती है let's see from group number 3, चिन्हों ने भी pile number 3 चूज किया है let's see, कि उनकी professional fields क्या होगी from this card, okay we have a doctor so doctor होगे, आप यह वो, we also have a train conductor train conductor या वैसे ही, किसी भी जगह पे conductor होगे या आप उनको train में मिलोगे, we have a waitress, okay लडकी होगी तो waitress हो सकती है, okay तो दिखने में मुझे लग रहा है कि लडकी की या लडकी की, जो skin होगी वो काफी white होगी कि यहां पे भी आप बहुत ज़्यादा white देख रहे हो, तो देखने में बहुत attractive होगे white skin यहां पे नज़र आ रहे है, आपकी यह उनकी 50 या 60 या उससे अबव, तो डेफिनेटी पेट निकला वाओगा थोड़ा सा, टमी बगारा clean shave होगे, glasses भी लगाते होगे काफी सारे लोगों के लिए, eyes blue, black या brown हो सकती है taxi driver या, hood की या, मुझे बाहर वाली जगह भी नज़र आ रहे है, you know like, abort driver, taxi driver, इस तरह की चीज़, player हो सकते है so, okay, player का मतलब यहां पे, wow, yeah guys आप लोगों के reading में बाहर बाहर सेम चीज़ें आ रही है you will mirror each other, like crazy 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 यहां पे भी player है, यहां पे भी player है तो हो सकते है, player हो, मतलब खिलने का बहुत शॉक हो, football specially, pilot हो सकते है, wow age, height, यहां पे नज़र आ रहे है लड़की की बड़ी होगी, okay they will be fit sportsman, किसी तरह का भी sports पसंद होगा लेकिन player का मतलब football especially football की game है यहां पे तो पसंद होगी उनको fit body होगी, clean shave हो सकते है, बिल्कुल छोटे बाल हो सकते है इस तरह, दिखने में, ठीक है, on head यहां पे भी short hair है, लेकिन बड़े भी हो सकते हैं बाल you know like stylish, इस तरह के से cut किये वे हो, लड़के ने mustachie भी हो सकती है, थोड़ी थोड़ी beard भी हो सकती है, लेकिन totally clean shave भी हो सकते है, ठीक है लड़का और अगर लड़की है तो बहुत ही attractive होगी, especially smile fit body होगी okay so we have the lawyer, आप lawyer होगे यह वो lawyer होगे let's see, मजीद क्या profession उनका हो सकता है, आपके partner का judge, okay okay, आप lawyer तो judge इस तरह का combination भी हो सकता है, कि same field से होगे आप दोनों क्योंकि यहां पर को worker है, किसी तरह की same field होगी, लेकिन वो शायद आप से higher grade पे होगे, rich होगे इस तरह की उनकी field हो सकती है we also have a artist, so आप artist होगे यह वो artist होगे यह उनको पसंद होगा, इस तरह की hobby हो सकती है, उनकी activity हो सकती है and we also have a cashier, so cashier हो सकते है, ठीक है one more, I think I should take it one more, बहुत सारे लोग देख रहे है, तो cashier कहीं पर भी cashier हो सकते है, store में, banking में यह किसी बड़े malls में, ठीक है, वहाँ पर आपके उनका मिलना होगा, painter so किसी तरह के भी घर्म को paint करना, decorate करना, इस तरह की चीजों में, building में, house में, office में, इस तरह का work हो सकते है तो definitely artist होगे, painter okay, तो अब मैं उनकी initials लोगी, कि उनकी initials क्या होगे, ठीक है जो आपको मजीद बताएंगे, कुछ ज़र आप उनको जानते हो या नहीं you will see that, let's see okay, we have a Y, we have यहाँ पर नमबर बहुत है, 4, 5, 45 age हो सकती है, 47, 46 56, 68, age बड़ी हो सकती है, आपसे age में बड़े भी होंगे या उनकी यह date of birth हो सकती है, इन months में पैदा हूँ है, या आपसे मिलेंगे, ठीक है we have a Y, we have a B, we have O, U, T मुझे बुटीक भी यहाँ पर नजर आ रहा है, बुटीक बुटीक and A, U, we have H and we also have I so you can cut from a boutique, a lot of people किसी कोई लाइफ से, cudd करोगे, फिर इनको मिलोगे I also have a hill, you can catch that hill station we also think university, okay, boat or your certificate Как उनके letter हो सकते हैं, आप देख सकते हो, लेकिन यहां पर कम है, I will definitely take another letters, यहां पर कम हैं, दूसरे लोगों से लेके, we also have W, we have I, we have N and we also have D, so काफी सरे लोग शायद इनको night में मिलोगे, क्योंकि यहां पर night बन रहा है, ठीक है, DM भी है यहां पर, DM, तो हो सकते हैं, आप इनको पहले online मिलो, DM करो एक दूसरे को message करो, या वो आपको करेंगे, DM बन सकता है, लेकिन कुछ भी, ठीक है, so यह उनके letters ह आप मैं देखना चाहूंगी कि उनकी, overall उनका animal spirit क्या होगा, फिर मैं आप एंड पर देखूंगी कि आप उनको मिलोगे कैसे, let's see, so लड़की हो, यह लड़का, दोनों की height लंबी है, मुझे यहां पर नजर आ रही है, height बड़ी होगी, यह आप से बड़ी होगी, taller than you, बहुते हैं, सब तरह के height, clean shape भी हो सकते हैं, बाल डाय भी किये होगे लड़की ने, यह बलाक भी हो सकते हैं, totally, लेकिन यह पर बलाउंड और black hair नहरा है, let's see, we have a turkey spirit, number 61, give with gratitude and grace, okay, so काफी equal give and take पे बलीव करते हैं, आपके partner, यह उनका वो होगा, जो उनको मिलेगा, वो relationships में भी, ठीक है, अपनी family और आपके दर्म्यान में, 6 plus 1, 7, तो काफी spiritual होंगे, बहुत ही, मुझे लग रहे है, काफी playful भी होंगे, आपके साथ, तो उनकी nature काफी, मुझे लग रहे है के opposite होगी, आपसे, लेकिन, आपके साथ बहुता time spend करेंगे, we have a 27, fox spirit, think on your feet, so काफी attractive, look at this eyes, brown eyes, यह इस इंसान की आँखे पहले आप पे होंगी, यह इस तरह की आँखे होंगी, इस इंसान की mesmerizing, magnetic, यह यह इंसान काफी popular होगा अपनी आइस की वज़ा से, काफी सारे लोग इनको जानते होंगे, कि इस इंसान की आँखे बहुत, काफी intense personality होगी, देखने में, outlook लेकिन अंदर से बहुत ही ज्यादा playful और warm-hearted और अच्छे इंसान होगे, ठीक है, balance रखने वाले इंसान होगे, लेकिन 27 एज हो सकती है उनकी, यह यह निमबर बहुत important है, 9 and 7, ठीक है, life path नंबर आपका या उनका हो सकता है इस तरह, तो काफी एक इनसान यह आप दोनों की different personality होगी, एक बहुत playful और attractive और दूसरा बहुत intense, silent और introverted और किसी को ना आने देना life में, ठीक है, बहुत ही सोच समझ के फैसले लेना life के, family के, decisions, so काफी intense relationship होगा आपका इनके साथ, और दिखने में बहुत intense होगे, सबसे पहले आपकी आँखे, आपकी जो नजर है, इनकी लगेगा कि, oh my god, ये इनसान तो बहुत scary है, काफी खौफनाक है लड़का ये लड़की, लेकिन, ऐसे नहीं है, उनको जानने की जूरत पड़ेगी, और मुझे लगता है वो आपके साथ, या आपकी nature भी सतरा होगी, तो लोग का, आप दों की similarities होगी न, इसलिए, so let's see पाइलेट है, तो obviously, एरपोर्ट पे आप इनको मिलोगे, या किसी तरहाँ ट्रैवल के दोरान जब आप जा रहे हो कहीं, वो जा रहे हो कहीं, उनको मिलोगे, इस तरहाँ भी हो सकते हैं, या आपको शाथ ट्रैवल करके जाना पड़े, क्यूंके मुझे लग रहा है कि ये पार्ण पार्ण मिलोगे, वी आरफो अपर ये अपना इरप लेंड हो सकते हैं, आपना लेंड हो सकता है, उस पे वर्क कर रहे हों है , पार्म भी हो सकते हैं आप उनको मिलोगे and I'm also seeing library school या hotel भी हो सकता है ठीक है? library या इन जगों पे आप उनको मिलोगे this is your reading guys I will see you in the next video let me know in the comments, bye